नमस्कार सभी को, गुड इवनिंग। टेंथ क्लास की एक्सरसाइज करते हैं। पांचवा चैप्टर जो हमारा था एपी अर्थमेटिक प्रोग्रेशन का। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, check whether minus one fifty is a term of AP eleven eight five two. ये एपी दे रखी है, तो उसने कहा कि यहाँ पे ये जो है वन वन फिफ्टी जो है माइनस के, ये इस एपी के अंदर आएगा या नहीं, चेक करना हमने इसको। Find the thirty one term of AP whose eleven term is thirty eight and the sixteen term is seventy three. इसके अंदर इकतीसवीं जो टर्म है वो हमने फाइंड आउट करनी है। इलेवन और सिक्सटीन की जो टर्म है ये दे रखी है उसने। क्वेश्चन नंबर सिक्स लिखते हैं यहाँ पे, check whether minus one fifty is term of AP eleven eight five two. तो यहाँ पे टर्म निकालनी है। मान लिया यहाँ पे टर्म ले लेते हैं हम, ये माइनस के एक सौ पचास यहाँ पे आएगा, तो ये लास्ट नंबर की जगह रखेंगे हमें कि जो ये माइनस के वन फिफ्टी ये आएगा या नहीं आएगा। तो इसमें फर्स्ट टर्म हमारे पास फर्स्ट टर्म इलेवन है। अब कॉमन डिफरेंस निकालना हमने, तो कॉमन डिफरेंस हुआ गया हमारे पास ए टू में से इसको लेस करेंगे, A two minus A one, तो ये हो गया एट माइनस इलेवन माइनस के थ्री हो गया। अब ये लास्ट नंबर रख लिया हमने अपनी तरफ से, तो ये हो गया ए एन बराबर A plus N minus one और डी। ए एन रखा हमने माइनस के एक सौ पचास, ए की वैल्यू है इलेवन प्लस एन की वैल्यू हमें पता नहीं, डी की वैल्यू आ गई हमारे पास माइनस के तीन। यहाँ से इलेवन को लेफ्ट हैंड साइड ट्रांसफ़र कर देते हैं, तो ये वन सिक्सटी वन हो गया माइनस के, माइनस का हो जाएगा ये साइड में एन माइनस वन, यहाँ पे ये मल्टीपल है तो इस साइड में आके डिवाइड हो जाएगा, तो माइनस से माइनस कट गया। ये थ्री से नॉट थ्री की जो टेबल है ये थ्री से डिवाइड नहीं होता, ठीक है। देन लिखेंगे it is not divisible by three, three से ये डिविजिबल नहीं होता, देन माइनस के एक सौ पचास fifty is not a number of this term. Minus एक सौ पचास जो नंबर है इस टर्म का नहीं है या एपी का नहीं है, इन दिस एपी भी लिख सकते हैं, इस एपी के अंदर ये नहीं है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, इसके अंदर उसने फाइंड करना, हमने फाइंड ए थर्टी वन जो टर्म है ये हमने फाइंड आउट करनी है, जबकि उसने हमें इलेवन टर्म दी है, ए इलेवन दिया उसने थर्टी एट, तो इलेवन को हम यहाँ पे ए प्लस टेन डी लिख सकते हैं, इज इक्वल टू है थर्टी एट। ये होगी equation number first. Ten D कैसे लिखा हमने इसको, फार्मूला हमारे पास ए एन बराबर A plus N minus one और डी, ये फार्मूला है। एन की वैल्यू हमने इलेवन रख दी तो ए इलेवन किसके बराबर हो जाएगा, ए प्लस एन की जगह इलेवन रखा हमने, इलेवन में से वन गया तो टेन बचेंगे और डी एज इट इज हो गया हमारे पास। तो इस प्रकार से हमें यहाँ से लिखेंगे इसको, तो यहाँ से इलेवन की जो टर्म है उसको हम ए प्लस टेन डी भी लिख सकते हैं। तो ये इक्वेशन फर्स्ट होगी। सेकंड इक्वेशन में उसने ए सिक्सटीन टर्म दी है उसने हमें, वो है सेवेंटी थ्री। अब जो सिक्सटीन टर्म होती है उसको ए प्लस फिफ्टीन डी लिखेंगे हम। यहाँ पे जो नंबर है उसे एक नंबर कम लिखते हैं डी के साथ, ये हो गया seventy three equation number second. पहली और सेकंड जो इक्वेशन है इसको कंपेयर करेंगे या सब्ट्रैक्ट कर देंगे, तो यहाँ लिखेंगे सब्ट्रैक्ट इक्वेशन फर्स्ट, पहली इक्वेशन या नहीं लिखेंगे सेकंड माइनस वन, सेकंड में से पहली इक्वेशन को घटा देंगे। इसमें हमारे ऊपर डिपेंड करता है कि कौन सी इक्वेशन को किसी भी इक्वेशन में से उसको लेस कर सकते हैं हम। इक्वेशन पहली में से दूसरी को भी घटा सकते हैं और सेकंड में से फर्स्ट को, तो ये माइनस का हो जाएगा, लेस करेंगे ये माइनस का, ये प्लस माइनस ये दोनों गायब, ये फिफ्टीन है ये टेन है तो फाइव डी बचा हमारे पास। यहाँ पे लेस कर दिया हमने इसको, यहाँ पे पॉजिटिव बचेगा तेरह में से यहाँ पाँच बच गए और ये बचे हमारे पास थ्री।
अब डी की वैल्यू निकालनी है हमने तो थर्टी फाइव बाई फाइव, पाँच से इसको डिवाइड कर देते हैं तो सेवन। डी की वैल्यू कितनी आ गई हमारे पास? Seven. Put D is equal to a seven in equation first. कोई सी इक्वेशन में रख सकते हैं इसको, पहली दूसरी में जिसमें आपका मन करे, लेकिन आंसर वही आएगा। तो फर्स्ट इक्वेशन ये हमारी ए प्लस टेन डी की वैल्यू आ गई हमारे पास सात और इज इक्वल टू है थर्टी एट, तो ये सत्तर हो जाएगा। थर्टी एट माइनस के सत्तर, यही साइड में जाके माइनस हो जाएगा। तो अब यहाँ से ए की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे, टू बच गए हमारे पास और थ्री माइनस के बच गए। ए की वैल्यू आ गई माइनस के थर्टी टू और डी की वैल्यू आ गई सेवन। अब निकालना हमने इकतीसवीं टर्म निकालनी है, ये टर्म इकतीसवीं टर्म निकालनी है A thirty one. A thirty one को हम ए प्लस थर्टी डी लिख सकते हैं। ए की वैल्यू हमारे पास आई थी माइनस के बत्तीस प्लस डी की वैल्यू हमारे पास सात, तो हमारा आंसर आ गया इसमें एक सौ अठहत्तर। इकतीस में थर्टी वन टर्म है, कितनी है? One seven eight. Question number eight भी बड़ा सिंपल है। अब की बारी नंबर ऑफ टर्म दिया उसने, तो यहाँ लिखेंगे number of term. Number of term यानी कि एन की वैल्यू दे दी उसने पचास, फिफ्टी दिया है। और तीसरी जो वैल्यू है ए थ्री वो दिया उसने हमारे ट्वेल्व। तो ए थ्री को ही इसके पार्ट बनाते हैं हम A plus two D is equal to है ट्वेल्व। तो इसको इक्वेशन फर्स्ट का नाम दे देंगे। अब उसने लास्ट की टर्म दी, लास्ट, अब यहाँ पे नंबर कितने हैं पचास, तो लास्ट की टर्म ए पचास होगी। ए पचास है हमारे पास एक सौ छः दिया उसने, तो ए पचास को लिख सकते हैं हम A plus forty nine D is equal to है वन जीरो सिक्स। ये सेकंड इक्वेशन होगी, ये फर्स्ट इक्वेशन, ये second. Subtract equation first from second. Second equation में से इसको लेस कर देंगे तो यहाँ रखेंगे इसको A plus two D is equal to है ट्वेल्व। सब्ट्रैक्ट करेंगे माइनस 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 क्रॉस, यहाँ पे बच गए हमारे पास फोर्टी सेवन डी, यहाँ से बच गए फोर नाइन। अब यहाँ पे डी की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास फोर्टी नाइन्टी फोर है ये, फोर्टी सेवन से डिवाइड करेंगे तो टू, तो डी की वैल्यू आ गई हमारे पास टू। डी की वैल्यू पहली इक्वेशन ये थी, इसमें पुट कर देंगे, put d is equal to है टू इन इक्वेशन फर्स्ट, तो a plus two multiple two is equal to है ट्वेल्व। ये पहली इक्वेशन हमारे पास। अब यहाँ पे ए ये चार हो गया, इस साइड में जाके माइनस का हो जाएगा ट्वेल्व माइनस फोर, तो ए की वैल्यू आ गई हमारे पास एट। अब इसके अंदर हमने जो टर्म निकालनी है वो ए ट्वेंटी नाइन है, ए ट्वेंटी नाइन होगी a plus twenty eight d. A की वैल्यू हमारे पास आ गई eight plus twenty eight multiple d की वैल्यू हमारे पास टू। अब ये तो रह गया एट प्लस इन दोनों की गुणा होगी फिफ्टी सिक्स, ऐड करेंगे इनको हमें, ये हो गया हमारे पास सिक्सटी फोर। तो ये इसका आंसर है, यानी कि ट्वेंटी नाइनवीं जो टर्म है वो है सिक्सटी फोर। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन में तीसरी और नाइन टर्म दे रखी है उसने, तो यहाँ लिखेंगे हम third term A three, A three दिया उसने फोर, तो ए थ्री को हम ए प्लस टू डी लिख सकते हैं इज इक्वल टू फोर, ये इक्वेशन फर्स्ट होगी। अब उसने नाइन टर्म दी है, नाइन्थ, नाइन्थ जो टर्म है ए नाइन, ए नाइन जो टर्म दी है उसने वो लिखते हैं वो माइनस के एट दिया, तो ए नाइन है तो a plus eight d is equal to minus के एट, इक्वेशन नंबर सेकंड होगी। तो सब्ट्रैक्ट कर देंगे, यहाँ पे लिख देंगे हमें subtract equation first from equation second, second equation में से लेस कर देंगे उसको, a plus two d is equal to है फोर, सब्ट्रैक्ट करेंगे तो माइनस माइनस माइनस, पॉजिटिव है ये, यहाँ पे बच गया हमारे पास सिक्स डी, ये माइनस के ट्वेल्व हो गए, यहाँ पे डी की वैल्यू निकालनी है माइनस के ट्वेल्व बाई सिक्स, तो माइनस के टू, डी की वैल्यू कितनी आ गई यहाँ पे माइनस के two. Put d equal to minus two in equation first, d की वैल्यू फर्स्ट इक्वेशन में रखेंगे, यहाँ पे रख देंगे इसमें, तो a plus two multiple d की वैल्यू कितनी है माइनस के टू और इज इक्वल टू है फोर, यहाँ पे ये माइनस के फोर हो गया हमारे पास। अब ए की जो वैल्यू है ये पॉजिटिव हो जाएगा उस साइड में जाके एट हो गया, ए की वैल्यू एट, डी की वैल्यू माइनस के टू। अब इसके अंदर हमने जो है ए पी की इसके अंदर उसने कहा कि इस एपी का जो नंबर होगा वो एपी बनाते हैं पहले एक बार एपी बनाया हमने तो एपी में पहला नंबर आ गया हमारे पास एट। कॉमन डिफरेंस कितना है, यहाँ पे माइनस के टू है तो यहाँ पे सिक्स आएगा अगली टर्म, यहाँ पे फिर फोर आ जाएगा, इसमें से इसको लेस करेंगे तो माइनस का, फिर टू और फिर इस प्रकार से जीरो, ये चले यहाँ पे। अब उसने कहा कि जीरो कहाँ पर है, एक दो तीन चार पाँच, तो पाँचवीं टर्म जो है A five, A five is zero. इसको ऐसे भी निकाल सकते हैं हम ए पी बना के, या ए एन का जो फार्मूला उसमें A N is equal to A plus N minus one और डी। अब ए एन को लास्ट नंबर मान के हम यहाँ पे जीरो रख देंगे, ए की वैल्यू है एट प्लस एन की वैल्यू हमने निकालनी है माइनस वन और डी की वैल्यू हमारे पास माइनस के टू। अब एट को इस साइड में लेके जाएंगे हम तो ये कितना हो जाएगा माइनस के एट, और ये माइनस के टू यहाँ पे मल्टीपल है तो इस साइड में आके ये क्या करेगा, इसको डिवाइड करेगा, तो माइनस से माइनस ये हो गया फोर और एन माइनस वन, यहाँ पे ये माइनस वन इस साइड में ये पॉजिटिव हो जाएगा तो एन की वैल्यू कितनी आएगी इसमें पाँच। तो यहाँ पे कौन सी टर्म होगी या ए पाँच, तो इसको ये इस प्रकार भी हमें निकाल सकते हैं क्योंकि ये छोटी टर्म है। क्वेश्चन नंबर टेन है इसका, इसके अंदर दो टर्म दी उसने, एक दी उसने सेवनटीन्थ टर्म, इसको हम लिख सकते हैं ए प्लस सिक्सटीन डी। अब उसने इसकी संख्या नहीं दी किसके बराबर है। दूसरी टर्म दी उसने टेंथ, टेंथ जो टर्म है वो ली हमने ए प्लस नाइन डी। इन दोनों में ये जो है इसके इसे दस सात अधिक है, ये सात अधिक है, तो according to question A plus सोलह डी बराबर है, अब इसमें से लेस कर देंगे हम सेवन, चलो ये ए प्लस नाइन डी इसमें सेवन ऐड कर देंगे या इसमें से सेवन सब्ट्रैक्ट कर देंगे। यहाँ ए से कटेगी, कोई साइड में लेकर आएंगे तो माइनस की होके कट जाएगी, सोलह नौ को इस साइड में लेकर आए हम, सोलह माइनस के नौ डी बराबर है सेवन। यहाँ पे सोलह में से नौ गए तो ये बच गया हमारे पास सात डी बराबर है सेवन, तो डी की वैल्यू कितनी आएगी, सेवन को सेवन से डिवाइड करेंगे तो डी की वैल्यू आ गई हमारे पास वन। तो इसके अंदर हमने कॉमन डिफरेंस निकालना था, तो ये क्वेश्चन नंबर था इसका दस। ये क्वेश्चन करने हैं। Thank you. जय हिंद, जय भारत।